VK MISHRA PRESENT। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आइए आज सुनते हैं sankashti Ganesh chaturthi की katha। भगवान गणेश हर प्रकार के विघ्नों का नाश करने वाले हैं और हर प्रकार की सुख और समृद्धि को प्रदान करने वाले हैं। भगवान गणेश का व्रत हर पक्ष में चतुर्थी तिथि के दिन मनाया जाता है। पहला विनायक चतुर्थी और दूसरा संकष्टी चतुर्थी। हर महीने के शुक्ल पक्ष के चौथे दिन विनायक चतुर्थी का व्रत किया जाता है और हर महीने के कृष्ण पक्ष के चौथे दिन संकष्टी चतुर्थी का व्रत किया जाता है। अगर मंगलवार दिन पड़े तो इसे अंगारकी चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। इस दिन जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ भगवान गणेश का पूजन करते हैं, व्रत उपवास करते हैं, भगवान गणेश की कृपा से उनके सारे विघ्न खत्म हो जाते हैं और उनके घर में सदा सुख और समृद्धि का वास रहता है। भगवान गणेश धन धान्य और आरोग्य को प्रदान करने वाले हैं और इनकी कृपा से समस्त परेशानियों से मुक्ति प्राप्त होती है। तो आइए आज सुनते हैं sankashti Ganesh chaturthi की katha। कथा का कोई अंत नहीं होता, अनेक प्रकार के कथाएं हैं। इसी में से आइए सुनते हैं एक कथा। बोलिए प्रेम से भगवान गणेश की जय। बहुत समय पहले की बात है कि एक समय भगवान विष्णु का विवाह माता लक्ष्मी के साथ निश्चित हो गया। विवाह की तैयारी होने लगी। सभी देवताओं को निमंत्रण भेजा गया, परंतु भगवान गणेश जी को निमंत्रण नहीं दिया गया। कारण जो भी रहा हो। अब भगवान विष्णु की बारात जाने का समय आ गया। सभी देवता अपनी पत्नियों के साथ विवाह समारोह में आए। उन सबने देखा कि भगवान गणेश जी कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। तब वे आपस में सभी मिलकर चर्चा करने लगे कि क्या गणेश जी को न्योता नहीं भेजा गया या स्वयं गणेश जी ही नहीं आए हैं। सभी को इस बात पर आश्चर्य होने लगा। तभी सबने विचार किया कि विष्णु भगवान से ही इसका कारण पूछा जाए। तो भगवान विष्णु से पूछने पर उन्होंने कहा कि हमने गणेश जी के पिता भगवान भोलेनाथ महादेव को न्योता भेजा है। यदि गणेश जी अपने माता-पिता के साथ आना चाहें तो आ सकते हैं, अलग से न्योता देने की कोई आवश्यकता नहीं है।
दूसरी बात यह है कि उनको सवा मन मूंग, सवा मन चावल, सवा मन घी और सवा मन लड्डू का भोजन दिन भर में चाहिए। यदि गणेश जी नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं, दूसरे के घर जाकर इतना सारा खाना पीना अच्छा भी नहीं लगता अगर वो खाते हैं तो। इतनी वार्ता कर ही रहे थे कि किसी एक ने सुझाव दिया, यदि गणेश जी आ भी जाएं तो उनको द्वारपाल बनाकर बैठा देंगे कि आप घर की रखवाली करना, आप तो चूहे पर बैठकर धीरे धीरे चलोगे तो बारात में बहुत पीछे रह जाओगे। यह सुझाव सबको पसंद आ गया तो भगवान विष्णु ने भी अपनी सहमति दे दी। होना क्या था कि इतने में ही गणेश जी वहां आ पहुंचे। उन्हें समझा बुझाकर घर की रखवाली करने के लिए बैठा दिया गया। बारात चल पड़ी। तब नारद जी ने देखा कि गणेश जी तो दरवाजे पर ही बैठे हुए हैं, तो वे गणेश जी के पास गए और रुकने का कारण पूछा। तो गणेश जी कहने लगे कि विष्णु भगवान ने मेरा बहुत अपमान किया है। नारद जी ने कहा कि आप अपनी मूषक सेना को आगे भेज दें तो वह रास्ता खोद देगी जिससे उनके वाहन धरती में धंस जाएंगे, तब आपको सम्मान पूर्वक बुलाना पड़ेगा। अब तो गणेश जी ने भी अपनी मूषक सेना जल्दी से आगे की ओर भेज दी और सेना ने जमीन पर जाने वाली रास्ते की जमीन को पोली कर दी। जब बारात वहां से निकली तो रथों के पहिए धरती में धंस गए। लाख कोशिश करने पर भी पहिए नहीं निकल पाए। सभी ने अपने अपने उपाय किए, परंतु पहिए तो निकले ही नहीं, बल्कि जगह जगह से टूट गए। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए और क्या होगा। तब नारद जी ने कहा कि आप लोगों ने गणेश जी का बड़ा अपमान किया है, यह अपमान करके आपने अच्छा नहीं किया। यदि उन्हें मनाकर यहाँ लाया जाए तो आपका कार्य सिद्ध होगा, हो सकता है कि यह संकट टल जाए। भगवान शंकर ने अपनी दूत नंदी को भेजा और वे गणेश जी को लेकर के आए। गणेश जी का आदर सम्मान के साथ पूजन किया गया। तब कहीं रथ के पहिए निकले। अब रथ के पहिए निकल तो गए, परंतु वे टूट फूट गए, तो इन्हें सुधारेगा आखिर कौन? पास के खेत में खाती काम कर रहा था, उसे बुलाया गया। खाती अपना कार्य करने से पहले श्री गणेशाय नमः यह कहकर गणेश जी की वंदना मन ही मन करने लगा। देखते ही देखते खाती ने सभी पहियों को ठोक दिया। तब खाती कहने लगा कि हे देवताओं, आपने सर्वप्रथम गणेश जी को नहीं मनाया होगा और ना ही उनकी पूजा की होगी, इसलिए तो आपके साथ यह संकट आया है।
हम तो मूर्ख अज्ञानी हैं, फिर भी पहले गणेश जी को पूजते हैं और उनका ध्यान करते हैं। आप लोग तो देवतागण हैं, फिर भी आप गणेश जी को कैसे भूल गए? अब आप लोग भगवान श्री गणेश जी की जय बोलकर जाएं तो आपके सब काम बन जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा। ऐसा कहते हुए वहां से सभी मिलकर के बारात लेकर के चल दिए और भगवान विष्णु का माता लक्ष्मी के साथ विवाह संपन्न हुआ और विवाह करा करके सभी सकुशल अपने घर लौट आए। हे गणेश जी महाराज, आपने विष्णु भगवान को जैसे उनका कार्य पूर्ण किया, ऐसे कार्य सभी का आप सिद्ध करो। बोलिए प्रेम से भगवान गणेश की जय। जो भी संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश का सच्ची श्रद्धा के साथ व्रत और पूजन करते हैं, उनके सभी कार्य सिद्ध होते हैं। उनके कोई भी कार्य में कभी भी रुकावट नहीं आ पाती। जो भी संकष्टी चतुर्थी का व्रत करते हैं, उन्हें ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके अपने सभी नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के गंगा नदी या घर के जल में ही थोड़ा सा गंगा जल मिला करके स्नान करना चाहिए। फिर शुद्ध वस्त्र धारण करके मन में संकल्प लेना चाहिए कि हे भगवान गणेश, हे विनायक, आज मैं आपके संकष्टि गणेश चतुर्थी का व्रत करने जा रहा हूँ, आप हमें आशीर्वाद प्रदान करें। इस प्रकार मन में संकल्प लेते हुए आपके मन में जो भी इच्छा हो, जो भी कामना हो, वह प्रभु से कहें। इसके बाद दिन भर व्रत उपवास रहे और शाम के समय में भगवान गणेश का पूरे विधि विधान के साथ पंचोपचार या षोडशोपचार पूजन विधि के द्वारा उनका पूजन करें। भगवान गणेश को इस दिन स्नान कराएं, वस्त्र चढ़ाएं, उन्हें दुर्वा चढ़ाएं, सिंदूर चढ़ाएं, धूप दीप दिखाएं और उन्हें मोदक का भोग लगाएं। उसके बाद भगवान गणेश की संकष्टी चतुर्थी की व्रत का कथा श्रवण करे, फिर भगवान की आरती करे तो यह अनंत गुना पुण्य फलदायक होता है। इस दिन शाम को चंद्रोदय के बाद पूजा की जाती है। अगर बादल के चलते चंद्रमा नहीं दिखाई देता है तो पंचांग के अनुसार चंद्रोदय के समय में पूजा कर सकते हैं। शाम की पूजा के लिए गणेश जी की मूर्ति के बाजू में माता दुर्गा का फोटो या प्रतिमा को रख करके उनका पूजन करें। इस दिन माता दुर्गा की पूजा करना बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है। इस दिन भगवान गणेश जी के मंत्र का जप करते रहे, ओम गंग गणपतये नमः। इस मंत्र का जप करे तो यह बहुत ही लाभकारी होगा।
तो आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।